Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. आपका बहुत बहुत स्वागत है ZORAWAR CLASSES पर। और आज हम करेंगे अपने नेक्स्ट टेन क्वेश्चंस। लेकिन वही नेक्स्ट टेन क्वेश्चन पर जाने से पहले जो लोग चैनल से नए जुड़े हैं एक बार एक नंबर देख लीजिए, eight six three eight double zero double eight three two. This is the WhatsApp number of Zorawar classes. आप यहाँ पर व्हाट्सएप के थ्रू ZORAWAR CLASSES से जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। और आज की वीडियो के क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे हैं, मुझे लगता है कि कई लोगों को कुछ नई चीज़ें पता चलेंगी इसमें, तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखें और पूरा देखें। पूरा देखने से ये होता है कि आपको एक्सप्लेनेशन भी मिलता है, तो आपको जो चीज़ें या डाउट्स कुछ रह जाते हैं वो क्लियर हो जाते हैं। और अगर आपको फिर भी क्लियर नहीं होता तो आप एक बार दोबारा वीडियो ज़रूर देखें, ताकि आपके जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर होंगे ही होंगे अगर आप उस वीडियो को एक दो बार आसानी से और समझेंगे, एक बार बैठकर आराम से जब सोचेंगे, समझेंगे और उसको कंप्लीट देखेंगे, तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, applied behaviour analysis is not based on principles of. ठीक है, यहाँ पे सिर्फ प्रिंसिपल आना चाहिए, मतलब अनुप्रयुक्त व्यवहार विश्लेषण, इसकी ए बी ए भी बोलते हैं इसको। ठीक है, अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस को। तो ये इसमें से किस सिद्धांत पर आधारित नहीं है? देखिए जो एक्चुअल क्वेश्चन था ना, इसमें एक्चुअल क्वेश्चन ये था कि नोट नहीं था, क्वेश्चन में था कि applied behaviour analysis based on the principles of, ये लिखा था और ये ऑप्शन थे, लेकिन क्वेश्चन ही गलत दिया हुआ था, इसलिए मैंने क्वेश्चन चेंज कर दिया आप लोगों के लिए, और जो एक्चुअल में क्वेश्चन होना चाहिए था वो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। ठीक है, एक किसी एग्जाम से ही क्वेश्चन उठाया है। तो देखो जो अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस होता है, होता क्या है ये बेसिकली, जब हम बात करते हैं बिहेवियर मॉडिफिकेशन की, आपको किसी का बिहेवियर मॉडिफाई करना है, ठीक है, इसको समटाइम्स हम बिहेवियर मॉडिफिकेशन भी बोलते हैं अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस को, क्योंकि इसमें बेसिकली हम किसी ना किसी बिहेवियर को चेंज करने के लिए उसको मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। सपोज आप क्लास के टीचर हैं और आपके क्लास में बच्चे बहुत ज़्यादा उदंड हैं, मतलब इतना शरारत करते हैं कि आप परेशान हो गए हैं, आप चाहते हैं क्लास में डिसिप्लिन आए लेकिन आ नहीं पा रहा है, तो आप क्या अप्लाई करेंगे? बिहेवियर मॉडिफिकेशन टेक्निक्स अप्लाइड करेंगे। आप अप्लाई करेंगे बिहेव अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस करेंगे। ठीक है, आप पहले बिहेवियर को समझेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद क्या कॉन्सिक्वेंसेज रहते हैं आपके किसी भी इंटरवेंशन के वो देखेंगे, इंटरवेंशन करेंगे, आप बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करेंगे। वो आपके ऊपर है कि आप किस किस तरह की टेक्निक्स अपनाते हैं, है ना। बिहेवियर मॉडिफिकेशन टेक्निक्स बहुत सारी होती हैं। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि कौन सा प्रिंसिपल नहीं है। अब देखो, जहां आपको पता चल गया कि भाई बिहेवियर की बात हो रही है, ये बिहेवियरिज्म से ही रिलेटेड है। बिहेवियर मॉडिफिकेशन करने की कोशिश बिहेवियरिस्ट ही करते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि किसी भी इंसान का जो बिहेवियर है उसको चेंज किया जा सकता है थ्रू वेरियस रीजंस, है ना, मतलब रीइंफोर्समेंट के थ्रू, ट्रायल एंड एरर के थ्रू हम जैसा बिहेवियर चाहते हैं वो सिखा सकते हैं। तो यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग भी होगा, ऑपरेंट कंडीशनिंग भी होगा और ऑब्जर्वेशनल लर्निंग भी होगा।
ठीक है, तो option number C is not the answer here. Insightful learning में तो एक सडन आपको एकदम से इंसाइट आती है कि हाँ ये ऐसे हो सकता है, तो आप इनसाइट लर्निंग इस तरह की होती है, ये पर्टिकुलर बिहेवियरिस्ट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी होगा। अब जो एक्चुअल क्वेश्चन था उसमें ये पूछा था कि नोट नहीं था उसमें, है ना, मुझे लगता है शायद क्वेश्चन में प्रिंटिंग में गलती हुई या जो भी हुई, और आंसर दिया हुआ था ऑब्जर्वेशन लर्निंग, मतलब कोई तुक ही नहीं बैठता है क्योंकि क्लासिकल और ऑपरेंट कंडीशनिंग तो होते ही हैं बिहेवियर, अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस का पार्ट। ठीक है, तो यानी कि option number C is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। If any one activity occurs more often than another, it can be used to reinforce the activity that occurs less often. ठीक है, देखो अगर एक एक्टिविटी जो है बहुत ज़्यादा हो रही है, सपोज एक एक्टिविटी है मैं कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा कर रही हूँ, लेकिन एक्टिविटी टू है जो मैं नहीं करना चाह रही हूँ, ठीक है, मुझे ए ज़्यादा करने में सही लगता है और मैं ए को ज़्यादा कर रही हूँ, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, जो एक्टिविटी मैं ज़्यादा कर रही हूँ उसका यूज़ कर सकते हैं ताकि हम इस एक्टिविटी टू को करवा सके कोई मुझसे। ठीक है, अब वो दूसरों के ऊपर डिपेंड होता है, मैं ये एक्टिविटी ज़्यादा कर रही हूँ लेकिन मुझे दो करना पसंद नहीं है, दो एक्टिविटी नहीं पसंद, तो अब इस टू एक्टिविटी टू को करवाने के लिए आप इसका यूज करेंगे, ठीक है, टू इन्फोर्स द एक्टिविटी. तो इस प्रिंसिपल को हम क्या कहते हैं, क्वेश्चन ये है। मैंने लास्ट वीडियो में भी आई थिंक आपको कराया था, है ना, थॉर्नडाइक का कोई प्रिंसिपल नहीं है, स्किनर का कोई प्रिंसिपल नहीं है, ये पैवलोव का कोई प्रिंसिपल नहीं है, ये है Premack's principle. It is a behaviour modification technique. मैंने इसमें आपको एक एग्जांपल लिया था, do what I want you to do and then I will do what you want me to do. ठीक है, इस तरह का कुछ था कि आप पहले मेरा ये काम करो फिर मैं आपका ये काम करूंगी। ठीक है, तो ये प्रिंसिपल जो है ये सेम है। ठीक है, इसकी थोड़ी सी इन्होंने मॉडिफाई कर दिया इसको, ये प्रीमैक प्रिंसिपल होता है। अब देखो इसमें क्या कह सकते हैं, ये जो नंबर वन एक्टिविटी बताई ना, ये हाई फ्रीक्वेंसी एक्टिविटी है, मतलब इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, इसको बहुत बार किया जाता है, प्रेफर्ड एक्टिविटी है मेरे लिए। सपोज मेरे लिए है शॉपिंग, ठीक है, सपोज हाँ मुझे शॉपिंग बहुत पसंद है, तो शॉपिंग मेरे लिए बहुत अच्छी एक्टिविटी है, मेरा जब मन करता है मैं शॉपिंग के लिए चली जाती हूँ, हर हफ्ते चली जाती हूँ, कुछ ना कुछ खरीद कर ले आती हूँ। ठीक है, अब किसी ने मुझे कहा कि चलो भाई मेरे लिए चाय बना दो, ठीक है, सपोज चाय बनाने के लिए किसी ने मुझे बोला है, मैं नहीं बनाती हूँ चाय, मुझे नहीं पसंद है, तो वो लोग कहेंगे चलो ठीक है हम आपको कुछ पैसे देंगे और आप शॉपिंग करने चले जाना इसके बाद, या फिर हम आपको एक शॉपिंग मॉल में ले जाएंगे और आप शॉपिंग करना जितनी आपको करनी है, आप पर पहले चाय बना दो। ठीक है, तो यही हो गया ना, ठीक है मैं चाय बना दूंगी तुम मुझे शॉपिंग पर लेके जाओ। तो बात वही वाली है कि टू एक्टिविटी जो है वो आप मुझसे करवाना चाहते हैं लेकिन आपको मेरे लिए ये करना पड़ेगा। ठीक है, या फिर ये लोग मुझे कहेंगे ठीक है हम आपको ये करने देंगे लेकिन आप पहले ये काम करो, आप पहले चाय बना दो उसके बाद ही हम शॉपिंग के लिए जाने देंगे। तो ये प्रिंसिपल कहता है प्रीमैक प्रिंसिपल। आई होप कि अब तो क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट है, as classified by Bloom which one of the following is not a sub domain of cognitive domain. तो ब्लूम ने जो आपकी लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को लेकर पूरा एक कॉग्निटिव डोमेन दिया है, तो उसमें जो है ब्लूम टेक्सोनॉमी बोलते हैं इसको हम, ठीक है, उसमें इनमें से कौन सा एक सब डोमेन नहीं है, इनमें से कई जो है वो सब डोमेन है। देखो डोमेन हो गया कॉग्निटिव डोमेन, अब इसके कुछ सब डोमेन उन्होंने बताए हैं, ठीक है, सब डोमेन कौन से हैं वो आपको बताने हैं, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस या फिर रिस्पॉन्डिंग।
तो देखो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, रिस्पॉन्डिंग कुछ भी नहीं है। ये एप्लीकेशन एनालिसिस और सिंथेसिस की बात उन्होंने की है और ये सारे ही सब डोमेन है ब्लूम की टेक्सोनॉमी के। जिस क्वेश्चन में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है वहां पर हम थोड़ा तेजी से चलेंगे। नेक्स्ट है Kim change her mobile number and got a new number. भाई किम ने जो है अपना नंबर चेंज कर दिया, नया नंबर मिल गया उसको। When someone asked her new numbers she could reply only three digits of her new mobile number. अब कोई भी जब उससे पूछता है कि भाई तुम्हारा नया नंबर क्या है, तो वो सिर्फ तीन अंक ही याद रख पाती है, है ना। हो क्यों रहा है उसके साथ ऐसा? The cause behind it may be decay, proactive interference, suppression या रिग्रेशन। देखिए जब आपको पता है कि हमारा एक नंबर है, ठीक है, सपोज ZORAWAR CLASSES का ही लगा लीजिए, मतलब मुझे भी अब तक याद नहीं हुआ है खैर ये नंबर, मुझे किसी के नंबर जल्दी से याद होते नहीं है, जो भी है। तो आपके पास जब एक नंबर है, जो भी है, आपका अपना नंबर है, आपके पास पाँच साल से वो नंबर है, लेकिन आपने नया नंबर ले लिया, तो आप उस, अब होगा क्या, आप नए नंबर को याद करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप जब भी उसको बोलने की कोशिश करेंगे आपको अपना पुराना नंबर याद आ जाएगा, मतलब वो इंटरफेयर कर रहा है वो कहीं ना कहीं, ठीक है। इसको हम बोलते हैं प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है। जब आपको नई पुरानी चीज़ जो है वो नई चीज़ में थोड़ा सा इंटरफेयर कर रही है, क्योंकि ये भी नंबर था, ये आपके ज़बान पर रटा हुआ था, लेकिन आपको एक नया नंबर रटना पड़ रहा है, लेकिन वही नंबर आपको हाईलाइट हो रहा है, तो ये है प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है। कुछ नई टर्म्स हैं, इनको नोट डाउन कर लेना। अब देखो गाइज, ये जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन कराया है ना, कुछ आपको नई टर्म्स पता चली हैं। ये कई बार ना जब हम पढ़ते हैं तो इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं ना। मैं भी आपको नोट्स पढ़ा रही हूँ तो हो सकता है मैं भी ये चीज़ें मिस कर जाऊँ, लेकिन इन क्वेश्चंस की वजह से ये चीज़ें हम, हमें हाईलाइट हो जाती हैं कि ये भी एक चीज़ है, बीच में से मतलब पूरा बिहेवियरिस्ट में से निकल के आ रहा है, Premack principle, behaviour, applied behaviour analysis, इन चीज़ों को हम थोड़ा सा इग्नोर करते हैं बहुत टाइम पे, लेकिन ये क्वेश्चन इसीलिए हेल्पफुल होते हैं। Which of the following option is not a correct, uh, characteristic of autism spectrum disorder, यानी कि ASD जिसको हम बोलते हैं। तो ऑटिज्म के बहुत सारे, uh, सिम्टम्स होते हैं, तो इनमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। प्रॉब्लम होती है विजन या हियरिंग में, प्रॉब्लम होती है सोशल इंटरेक्शन में, प्रॉब्लम होती है verbal and non verbal communication में, और रिपीटेटिव बिहेवियर होता है कि आप एक ही बिहेवियर को जो है रिपीटेड, uh, रिपीट करते हैं। तो इसमें पूछा है नॉट, नहीं है, ठीक है। क्या क्लियर कट क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। Option number A is the right option. Vision और हियरिंग से इसका कोई लेना देना नहीं है। बेसिकली सोशल इंटरेक्शन करने में, कम्युनिकेशन में और आपके बिहेवियर में थोड़ा सा चेंज होता है इसमें ऑटिज्म में बच्चे को, लेकिन इसको थोड़ा सा मतलब ट्रैक पर लाया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं लाया जा सकता। नेक्स्ट है the phrase six on one hand and half a dozen on the other best describe which of the following conflict. देखो कुछ टाइप ऑफ कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, अब ये भी आप लोगों के लिए शायद नई चीज़ होगी, मेरे लिए भी नई चीज़ है, ठीक है। मतलब मैंने जब ये क्वेश्चन देखा तो मैंने कहा कि मैंने तो कभी ऐसा कन्फ्लिक्ट वाला कुछ पढ़ा नहीं है, तो मैं इसलिए तो कहती हूँ क्वेश्चन कुछ भी कल को आपको नया क्वेश्चन मिल सकता है, तो कुछ नई जानकारी मिलती है, है ना। थोड़ा सा पढ़ना इन कन्फ्लिक्ट के बारे में, मैं पढ़ चुकी हूँ, लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी पढ़ें। देखो ये जो है कि भाई ठीक है, आपके एक हाथ में six six on one hand and half a dozen on another, एक हाथ में छः है और दूसरे हाथ में हाफ ए डजन है। हालांकि मतलब तो सेम ही है, सिक्स सिक्स ही होगा, लेकिन मतलब आपके सामने ऑप्शन है, आपके सामने एक इधर ऑप्शन है, एक आपके इधर ऑप्शन है, तो आपको इनमें से चूज करना है, ठीक है। तो ये कौन सा कन्फ्लिक्ट है कि आप सोच नहीं पा रहे आप क्या करें, है ना, मतलब कि छः इधर भी दे रहे हैं, छः इधर भी दे रहे हैं, आप क्या करोगे। तो इसको बोलते हैं अप्रोच अप्रोच कन्फ्लिक्ट, ठीक है। अप्रोच इस तरह के जो कंफ्लिक्ट होते हैं उसको हम बोलते हैं अप्रोच अप्रोच कंफ्लिक्ट। अभी जितने भी कंफ्लिक्ट लिखे हुए हैं ना, ये सारे आप खुद पढ़ेंगे, ये आपका होमवर्क है आज का। तो आप भी तो कुछ करोगे ना, मतलब सब कुछ मैडम पढ़कर थोड़ी बताएंगे। जब आप खुद पढ़ना स्टार्ट करोगे ना गाइस, तब देखोगे कि आपको ही, और साथ में ना नोट्स बना लिया करो, कोई कॉपी रख लो या फिर कुछ भी रख लो, अपना साथ साथ लिखते चलो कि हाँ एक नई चीज़ सीखी है मैंने और इसके बारे में दो चार लाइनें लिख दी और पढ़ लिया, बस। क्या टाइम लगता है, पाँच से दस मिनट लगेंगे आपको बस। नेक्स्ट है, which of the following is not form of immaturity of thinking during adolescence as proposed by Elkind. देखो अब इस नाम को भी आप लोगों ने बहुत पहले कभी सुना नहीं होगा, मैं भी सुना भी हो कुछ लोगों ने, मैंने कभी नहीं सुना था, ठीक है, लेकिन हाँ मैंने इनके बारे में पढ़ा हुआ था, मतलब एज एज if मैंने मतलब इनके एल्काइंड का प्रॉपर मेरे को नाम याद नहीं है, मे बी मैंने शायद इनके नाम को इतना ध्यान में नहीं लाया, मैं जस्ट एडोलोसेंस पर ही फोकस कर गई, लेकिन ये सब पता था मुझे। तो अब देखो इसमें क्वेश्चन ये है कि not a form of immaturity of thinking. आपको सभी को पता है कि एडोलोसेंस जो होते हैं वो इमेच्योर तो होते ही हैं, बालक बुद्धि होती है और कुछ ज़्यादा ही बालक फिर भी समझदार निकलेगा, लेकिन एडोलोसेंस में थोड़ी सी कमी ये होती है कि उन पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होते हैं, पीयर प्रेशर हो गया, फिर पेरेंट्स का अलग से प्रेशर आ जाता है किसी चीज़ को, और बहुत ट्रॉमा में और कन्फ्लिक्ट की लाइफ हो जाती है एडोलोसेंस की, तो वहाँ पर वो डिसीजन मेकिंग जो है वो अच्छे तरह से नहीं कर पाते हैं, तो प्रॉब्लम तो होती है ऑब्वियसली। उनकी एज का भी दोष है इसमें कहूँगी, और थोड़ा लोगों का भी दोष है, क्योंकि कई बार क्या होता है पेरेंट्स भी नहीं समझ पाते हैं उनको, वो समझना नहीं चाहते हैं, फिर एरोगेंट रहते हैं बच्चों के साथ, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये पूछ रहा है कि कौन सा टाइप नहीं है मेच्योरिटी का। देखो आदर्शवाद, बिल्कुल आदर्शवाद पर चलते हैं, आप अगर खुद से भी पढ़ोगे ना तो भी आपको समझ में आ जाएगा। आदर्शवाद का मतलब है कि आपके लिए एक आइडियल सिचुएशन है, आप सोचते हैं कि वो आइडियल सिचुएशन आपके साथ रहे, लेकिन आइडियलिज्म हमेशा काम नहीं करता है। आपके लिए जो आदर्श है आपको लाइफ में उससे बिल्कुल ऑपोजिट मिलता है। आप सोचते हैं कि ऐसी लाइफ होनी चाहिए, वैसी होनी चाहिए, लेकिन वो हो नहीं पाती है। तो आइडियलिज्म में जो एडोलोसेंट जो है चलते हैं, ये मानकर चलते हैं कि नहीं ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए, फिर नहीं मिलता तो वही है एक्सपेक्टेशंस ऑलवेज हर्ट, वही वाली बात होती है। आर्ग्यूमेंटेटिवनेस होती है, बिल्कुल होती है, आर्ग्यू बहुत करते हैं, वाद विवाद की प्रवृत्ति होते हैं, सुनना नहीं चाहते हैं किसी और को। उसके बाद है असर्टिवनेस, सुनिश्चितता, मतलब ये होती है डिसीजन मेकिंग की अच्छी पावर कि आप सोच समझदारी से कुछ सोच रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी। ये सुनिश्चितता तो उनके अंदर आती ही नहीं है, असर्टिवनेस बिल्कुल भी नहीं होती है। बाद में स्पेशलनेस, बिल्कुल विशिष्टता की प्रवृत्ति होती है, उनको लगता है वही स्पेशल है, सब उन्हीं को देख रहे हैं, वही सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी भी इसमें होगा, यानी कि इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि नहीं होगा, वो इमेच्योरिटी नहीं दिखाता है, ये एक तरह से मैच्योरिटी की पहचान होती है असर्टिवनेस। आइडियलिज्म, आर्ग्यूमेंटेटिवनेस और स्पेशलनेस, ये सारी ही आपकी इमेच्योरिटी की हैं। आइडियलिज्म हमेशा नहीं हो सकता है इमेच्योर, लेकिन अब यहाँ इस कंटेक्स्ट में देखें तो ये इमेच्योरिटी को ही शो कर रहा है।
नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is not a democratic teaching style. ठीक है, डेमोक्रेटिक टीचिंग स्टाइल नहीं है, यानी कि अगर बात करें लोकतांत्रिक नहीं है, तो बताइए क्या है? प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रोजेक्ट, डिस्कवरी या फिर डेमोन्स्ट्रेशन। इसमें से जो भी आपको लगता है, ये तो आसान क्वेश्चन आप बता सकते हैं। देखिए इसका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी सही होगा, डेमोन्स्ट्रेशन। डेमोन्स्ट्रेशन में अगर मान लीजिए पूरी क्लास है, पूरी क्लास है और सपोज प्रेजेंटेशन दे रहे हैं आप, किसी साइंस का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो जो बच्चा प्रेजेंटेशन देगा, जो डेमो देगा, सिर्फ उसका रोल होता है, बाकी लोग सिर्फ अब एक्टिवली कह लो या पैसिवली कह लो, वो व्यूवर्स होते हैं, वो दर्शक होते हैं, वो सिर्फ देख रहे होते हैं। तो डेमोन्स्ट्रेशन डेमोक्रेटिक नहीं होता, जिसमें सब पार्टिसिपेट कर पाए, वो वाली चीज़ नहीं होती है। प्रॉब्लम सॉल्विंग में सब कर सकते हैं, प्रोजेक्ट में सब कर सकते हैं, डिस्कवरी लर्निंग में भी सब पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन डेमोन्स्ट्रेशन में एक या दो बंदे जो भी डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा होता है सिर्फ वही करता है, बाकी लोग सिर्फ देखते हैं। तो इस वजह से ये डेमोक्रेटिक नहीं होता है, मतलब not in a negative sense but, but वैसे कह सकते हैं। नेक्स्ट है which law of trial and error given by Thorndike is similar to the concept of reinforcement. तो भाई इनका कौन सा लॉ था जो रीइंफोर्समेंट के कंसेप्ट से बिल्कुल मिलता है, उसके समान ही है। Law of use, disuse, effect और रेडीनेस। तो बताइए, ये तो आपको आता ही होगा। आ, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number C, effect. Effect basically ये कहता है कि अगर कंसिक्वेंस अच्छे हैं आपके, मतलब किसी बिहेवियर को करने से उनको रिवॉर्ड मिल रहा है तो ऑब्वियसली वो उस बिहेवियर को रिपीट करेंगे, किसी बिहेवियर को करने से उनको पनिशमेंट मिल रहा है तो इफेक्ट ये होगा कि वो उस बिहेवियर को नहीं दोहराएँगे। ठीक है, तो रीइंफोर्समेंट से ही रिलेटेड है, रीइंफोर्स हो रहा होगा अगर वो बिहेवियर तो वो दोबारा दोहराएँगे, और रीइंफोर्स नहीं हो रहा होगा तो नहीं दोहराएँगे, तो वो वाली बात है। तो ये इफेक्ट होता है, किसी भी बिहेवियर को करने के बाद जो इफेक्ट आता है वो होगा। ठीक है, तो लॉ ऑफ इफेक्ट ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका, At this stage of development, children think with their eyes, ears, hands and other sense organs. तो यहाँ पर बच्चे अपने आँख से, कान से, हाथों से और सेंस ऑर्गन्स पे काम करते हैं ना। बहुत आसान क्वेश्चन है, इसी सेंस से ही समझ लीजिए, ये स्टेज होती है सेंसरी मोटर स्टेज। तो option number A is the correct option. So guys, this was the video for today. I hope you like it. और आज के क्वेश्चन अच्छे लगे, मुझे खुद अच्छे लगे, तो आई होप कि आपको भी अच्छा, अच्छे लगे होंगे। और चीज़ों को अप्रिशिएट करिए, क्योंकि अप्रिशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप खुद सोचते हैं कि दूसरों को अप्रिशिएट की करें ही ना हम, मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, मीन्स कभी भी आप, ठीक है, इन क्वेश्चंस को भी अप्रिशिएट कीजिए, क्योंकि इन क्वेश्चंस में एक दो चीज़ भी अगर आपको नहीं निकल कर आ रही है और कल को वही क्वेश्चन जो है वही चीज़ आपके एग्जाम में पूछ ली गई, तो वो एक नंबर भी अप्रिशिएशन बिल्कुल माँगता है, मतलब वो क्वेश्चन भी आपसे अप्रिशिएशन माँगता है। सो, इसी के साथ thank you for watching the Zorawar classes.